आपको मैं अपना चैनल let's see में स्वागत करता हूँ। धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए। आज आप मेरे साथ रहिए और मैं आपको ब्राह्मणी नदी में जो second bridge है मैं उसको आपको दिखाऊंगा।
बारिश के बाद घूमना कितना अच्छा लगता है, इसलिए आज मैं अपना दोस्त के साथ बारिश के बाद घूमने के लिए निकला हूं, ताकि मैं आपके लिए एक वीडियो प्रस्तुत कर सकूं।
अब हम लोग दिलीप तिर्की चौक की ओर अग्रसर हो रहे हैं। राइट तरफ जो बड़ा बिल्डिंग बन रहा है और स्मार्ट सिटी राउरकेला का ऑफिस बनने जा रहा है। यहाँ से आगे बढ़कर दिलीप तिर्की चौक से लेफ्ट तरफ आपको जाना है। राइट तरफ जाएंगे तो वही पुराना ब्रिज ही पाएंगे और लेफ्ट तरफ जाते हैं। लेफ्ट तरफ जाने के बाद यहाँ से आप टर्न कीजिएगा। ये है दिलीप तिर्की चौक। राइट तरफ पनपोस चौक पहुँचाएगा और लेफ्ट तरफ आप जाएंगे। यहाँ से आपको लगभग डेढ़ किलोमीटर जैसे होगा। जाने के बाद आपको राइट टर्न लेना पड़ेगा और राइट टर्न से आप सीधे नया ब्रिज में जा सकते हैं। बहुतों को कंफ्यूजन है कि अब तक रास्ता खुली कि नहीं खुली, पर ऑफिशियली ये अन खुला नहीं हुआ है, अनऑफिशियल ही हम लोग जा रहे हैं, इसलिए बीच बीच में ब्लॉकेज सब है जो बड़े गाड़ी जाने के लिए नहीं दिया जा रहा है, छोटी गाड़ी जा सकती है। यहाँ सीधा आगे बढ़ के जो कार आगे आप देख रहे होंगे उनको ही हम लोग पीछा किए हैं। लग रहा है वे भी वही नया ब्रिज की ओर जा रहे हैं। तो यहाँ से आप तो वो आगे जो ट्रक दिख रहे हैं वहाँ से भी जा सकते हैं, चाहे यहाँ से शॉर्टकट ले सकते हैं। इस शॉर्टकट लेने के बाद आप डायरेक्टली मेन वे चाहे हाईवे जो बस आ रही है वहाँ आप लोग जा सकते हैं। ये रहा, हम लोग आप पहुँच ही गए हैं मेन रोड में। और देखिएगा अभी ये कार कितना स्पीड से जाएगा, देखिए। और रास्ता इतना स्मूथ बनाया गया है कि आप दो मिनट के अंदर में ही ये ब्रिज को पार सक, कर सकते हैं।
ये रहा रोडवे जो new bridge. New bridge दिखने में बहुत सुंदर है, इतना स्मूथ बनाया गया है कि राउरकेला में ऐसे ब्रिज आप कहीं ही नहीं पाएंगे। देखिए अभी अब तक हम लोग ब्रिज में एंटर नहीं किए हैं, ब्रिज स्टार्ट होता है अब। ये देखिए यहाँ से ब्रिज स्टार्ट हुआ और ये रहा ब्रिज, और इसको इतना स्मूथ बनाया गया है, thanks to those engineers. ये देखिए इसका खासियत यह है कि आप स्ट्रेट देखेंगे तो आपको पता नहीं चलेगा कि आप ब्रिज में हो। देखिए साइड में कहीं भी नदी का सिंबल नहीं दिखता है, नदी का साइन ही नहीं दिखता है। जब तक आप कोशिश नहीं करते हैं नदी को देखने के लिए, आप नदी को देख ही नहीं सकते। यहाँ सीधे आप जाएंगे अभी टीसीआई की ओर, जहाँ फ्लाईओवर रेलवे का है वहाँ ये रास्ता कनेक्ट करती है। अगर आप नीचे जाएंगे तो राइट तरफ वो जो ब्रिज दिख रहा है वहाँ से आप लोग डंडियापाली की ओर जा सकते हैं, और ये ऊपर वाला रास्ता सीधा टीसीआई की ओर ले जाती है। कहाँ ब्लॉकेज है, आप अगर आने वाले हैं तो देखिएगा कहाँ से आपको रोड लेना है, नहीं तो आप बीच में फंस जाएंगे। तो इसलिए ये रास्ता जो अभी स्ट्रेट है, आप सीधे जाइए और फ्लाईओवर में ही जाएंगे तो ब्लॉकेज दिया गया है, इसलिए बड़ा गाड़ी का अभी तक अनुमति नहीं है। इसलिए जितना भी गाड़ी जो बाइक है, फोर व्हीलर्स है, चाहे बस, वो सब शॉर्ट कट रास्ता लेके आते हैं, टीसीआई से लेके आते हैं। मैं दिखाऊंगा, आप सीधा जाएंगे। ये देखिए यहाँ फ्रंट में दिख रहा है जो ब्लॉकेज, वो लेफ्ट तरफ नहीं पर राइट तरफ होके आपको रास्ता लेना पड़ेगा, और राइट तरफ लेंगे तो आपको पुराना टीसीआई रोड ही मिलेगा। ऊपर में जाएंगे तो ये रास्ता को याद कीजिएगा, लेफ्ट तरफ जो रास्ता दिख रहा है ऊपर में फ्लाईओवर में, वो कहाँ ज्वाइंट करता है मैं बताऊंगा। हम लोग अब नीचे से नीचे से होके जा रहे हैं, ये टीसीआई आपको ले जाएगा। ये जो यहाँ जो रास्ता दिख रहा है लेफ्ट तरफ, अभी यहाँ यहाँ से लेफ्ट तरफ ये आपको आईडीसी और सेंट आर्नोल्ड स्कूल भी ले जाएगा। ये रहा राइट तरफ, हम लोग वही टीसीआई की ओर जा रहे हैं। जो आते हैं ये रास्ता को ज़रूर देखे होंगे, उतना अच्छा तो नहीं है पर बेटर देन ओल्ड ब्रिज।
यहाँ से आप सीधा जाइए और फ्रंट में हम लोग मेन रोड को पा सकते हैं। ट्रक के पीछे चाहे मेरे राइट तरफ पनपोस्ट जाएगी और लेफ्ट तरफ बेदव्यास जाएगी। और ये रहा, हम लोग अभी बेदव्यास के रोड को रोड को पकड़े हैं। और मैं एक बात आपको याद करने के लिए बोला था, वो जो रास्ता मैं लेफ्ट तरफ दिखाया था वो लेफ्ट तरफ दिख रहा है, वो कनेक्ट करेगा यहाँ, यहाँ कनेक्ट करेगा। अभी तक उसको ब्लॉकेज किया गया है। Thank you so much for being with me. Have a safe journey.